एवरीवन, आज की इस वीडियो में Sociology से रिलेटेड टॉप थर्टी क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। ये आपके एग्जाम्स NETJRF के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। अगर आप NETJRFPGTGIC या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जो संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित नहीं है ये बताना है। इनमें से कौन सी संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित नहीं है, कौन एक है? आइए देखते हैं। यह जातीय समूहों से संबंधित है, यह सामाजिक गतिशीलता की ओर संकेत करता है, इसके एक से अधिक आयाम हैं, या ऋतुजनन संबंधी परिवर्तन है। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया से संबंधित नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो ये जातीय समूहों से संबंधित है, किसी एक व्यक्ति से संबंधित नहीं है, बल्कि जातीय समूह से संबंधित है। गतिशीलता पाई जाती है, इसमें एक से अधिक आयाम हैं इसके संस्कृतिकरण के। ये ऋतुजनन संबंधी परिवर्तन नहीं है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृतिकरण यानी कि जो कि संस्कृताइजेशन है, ये जो कॉन्सेप्ट है वो एम एन श्रीनिवास ने दिया दिया है। इसके अलावा पश्चिमीकरण की अवधारणा इन्होंने दी है, एम एन श्रीनिवास ने आधुनिकीकरण की अवधारणा दी है, धर्मनिरपेक्षीकरण की बात की है, डोमिनेंट कास्ट की यानी कि प्रभुत्व जाति की अवधारणा दी है। एंड आपके एग्जाम्स में संस्कृतिकरण और जो प्रभुत्व जाति यानी कि संस्कृताइजेशन एंड डोमिनेंट कास्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, पूछे जाते हैं। एंड प्लेलिस्ट में एक फोल्डर बना हुआ है एम एन श्रीनिवास की अवधारणाएं, वहाँ पर इन दोनों की ही अलग-अलग वीडियो हैं, यानी कि संस्कृतिकरण की अलग और प्रभुत्व जाति की जो अवधारणा है उस पर अलग वीडियो बनी है, उसको वहाँ पर अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। उसमें से सभी क्वेश्चंस आपके कवर हो जाएंगे, तो आप वहाँ ज़रूर देख लीजिएगा उन वीडियोस को। यहाँ पर ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है, धर्मनिरपेक्षीकरण शब्द का अर्थ है कि जो कुछ पहले धार्मिक माना जाता था वह अब वैसा नहीं माना जा रहा है। किसने परिभाषित किया है? ऑप्शंस हैं A R Desai, Yogendra Singh, M N Srinivas, S C Dubey. A R Desai, Yogendra Singh, M N Srinivas, S C Dubey options में हैं। धर्मनिरपेक्षी जो धर्मनिरपेक्षीकरण शब्द है उसका अर्थ क्या है? जो कुछ पहले धार्मिक माना जाता था अब वह वैसा नहीं माना जा रहा है। किसका कहना है, किसका तर्क है?
तो यहाँ पर right answer M N Srinivas हो जाएगा। इन्होंने जो इनकी बुक है social change in modern India, social change in modern India M N Srinivas की ये बुक है। इसमें ही इन्होंने संस्कृतिकरण की जो बात है वो की है, पश्चिमीकरण की है, डोमिनेंट कास्ट की भी बात की है। डोमिनेंट कास्ट का जो कॉन्सेप्ट है वो पर्टिकुलर इनके अलग बुक है डोमिनेंट कास्ट करके उसमें दिया हुआ है। इन्होंने जो धर्मनिरपेक्षीकरण की बात है ये बुक अपनी social change in modern India में इन्होंने ये बात कही हुई है। संस्कृतिकरण की अवधारणा क्या है? इसमें कोई निम्न जाति होती है वो किसी द्विज या उच्च जाति की जो जीवन शैली है, उनके मूल्य हैं, मानक हैं, उनका अनुकरण करती है और ये कई पीढ़ियों तक ऐसे करती है और ये विश्वास के साथ करती है कि कुछ पीढ़ियों के बाद उनकी जो पदक्रम में जो स्थिति है, ठीक है, वो बेहतर हो जाएगी। यही इनका जो संस्कृतिकरण है, वो संस्कृतिकरण की जो परिभाषा है या संस्कृतिकरण होता क्या है उसमें ये उन्होंने बात कही हुई है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या हो जाएगा, जो सी है एम एन श्रीनिवास वो राइट होगा। नेक्स्ट है, जब किसी समाज में आधुनिक मूल्यों का प्रवेश होता है तब हम उसे आधुनिकीकरण कहते हैं। यानी कि सोसाइटी में जब आधुनिक मूल्यों का प्रवेश होगा तो उसको ही हम मॉडर्नाइजेशन कहेंगे, आधुनिकीकरण कहेंगे। ये कथन किसका है, ये तर्क किसका है? ऑप्शंस हैं M N Srinivas, Yogendra Singh, A R Desai, Gurnam Myrdal. A M N Srinivas, Yogendra Singh, A R Desai, Gurnam Myrdal options में हैं। तो समाज में आधुनिक मूल्यों का प्रवेश होता है तभी उसे हम मॉडर्नाइजेशन कहेंगे। एंड ये कहना किसका है? योगेंद्र सिंह का है। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर होगा। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो भी देख लेते हैं। पहली है मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन, ये आपके नेट के एग्जाम में काफ़ी बार पूछी जा चुकी है। Modernisation of Indian tradition Yogendra Singh की है। इसके अलावा social change in India, social change in India ये भी इनकी है। इसके अलावा इनकी बुक है culture change in India, social change in India है, फिर कल्चर चेंज इन इंडिया है। नेक्स्ट है social stratification and change in India, social stratification and change in India ये एक है। एंड लास्ट है ideology and theory in Indian sociology, ideology and theory in Indian sociology, ये कुछ योगेंद्र सिंह की इंपॉर्टेंस बुक्स थी। ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। एंड इन सभी बुक्स को आपको याद करना है। ठीक है, पुरानी अब बुक्स ज़्यादा नहीं पूछी जाती हैं, ठीक है, नई बुक्स ज़्यादा एग्जाम्स में देखने को मिल रही हैं जो पूछी जा रही हैं, तो इन सभी बुक्स को आप लोग याद कर लीजिएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है।
नेक्स्ट है, एक गतिशील समाज का सर्वाधिक विशिष्ट लक्षण है वाहनों का आधिक्य, बहुउद्देशीय भवनों की उपस्थिति, परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। एक गतिशील समाज का इसमें सबसे अधिक जो विशिष्ट लक्षण है वो कौन सा है? वाहनों का आधिक्य, बहुउद्देशीय भवनों की उपस्थिति, परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो क्या होगा? परिस्थितियों में परिवर्तन का अवसर, ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सामाजिक गतिशीलता किसे कहते हैं? व्यक्ति या परिवार या अन्य श्रेणियों में लोगों का एक समाज, समाज में एक, एक वर्ग से दूसरे वर्ग में जो जाना होता है, गमन होता है, वो ही सामाजिक गतिशीलता कहलाती है। व्यक्तियों, परिवारों या फिर अन्य लोगों का या अन्य श्रेणी के लोगों का समाज के एक वर्ग से दूसरे वर्ग में जो गमन होता है, जाना होता है, वो ही क्या कहलाता है? सामाजिक गतिशीलता कहलाता है। और सामाजिक गतिशीलता की सबसे पहले बात किसने की थी? सोरोकिन ने की थी। किस बुक में? सोशल मोबिलिटी में इन्होंने की है। सामाजिक गतिशीलता नाम से इनकी बुक है सोशल मोबिलिटी, उसमें ही इन्होंने सबसे पहले सोरोकिन ने बात की हुई है। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है crimes without victims. Crimes without victims, अब ये बुक किसकी है? ऑप्शन है Lombroso, Sutherland, Toft, H Becker. Lombroso, Sutherland, Toft, H Becker. Crimes without victims important है। क्राइम्स विदाउट विक्टिम किसकी है? एच बेकर की है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न निरोधक अधिनियम पारित हुआ। ऑप्शन है 1989, 1998, 1948 या फिर 1999। अनुसूचित जाति जनजाति उत्पीड़न निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 1989 होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the active society. The active society, अब ये बुक किसकी है? ऑप्शन है Karl Marx, Max Weber, Riesman, R Benedict. Karl Marx, Max Weber, David Riesman, Ruth Benedict options में है। द एक्टिव सोसाइटी इंपॉर्टेंट है बुक।
किसकी हो जाएगी? रिजमैन की हो जाएगी। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सामाजिक नियंत्रण को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूपों में सोचा है। सामाजिक नियंत्रण को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूपों में सोचा है या आ, सामाजिक नियंत्रण के प्रकार प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष किसने बताए हैं? ऑप्शन है Kimball Young, Karl Mannheim, Ross, Charles Cooley. Kimball Young, Karl Mannheim, Ross, Charles Cooley options में हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्ल मैनहीम। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। सामाजिक नियंत्रण की सबसे पहले व्यवस्थित तरीके से जो वर्णन है या अध्ययन है वो ई ए रॉस ने किया हुआ है। किस बुक में? सोशल कंट्रोल। सोशल कंट्रोल सामाजिक नियंत्रण नाम से इनकी बुक है रॉस की। उसमें उन्होंने सबसे पहले सामाजिक नियंत्रण की बात की है और सामाजिक नियंत्रण को डिफाइन करते हुए क्या कहते हैं सामाजिक नियंत्रण के बारे में कि सामाजिक नियंत्रण ऐसी शक्तियाँ हैं जिसके द्वारा समुदाय व्यक्ति को अपने अनुरूप बनाता है। ठीक है, नियंत्रण जो सामाजिक नियंत्रण है वे ऐसी शक्तियाँ हैं जिसके द्वारा जो समुदाय है वो व्यक्ति को अपने अनुरूप बनाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर कार्ल मैनहीम ने सामाजिक नियंत्रण के दो प्रकार बताए हैं, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। इसके अलावा चार्ल्स कूले एंड बर्नार्ड ने ने भी जो दो प्रकार बताए हैं सामाजिक नियंत्रण के, चेतन नियंत्रण और आचेतन नियंत्रण। चार्ल्स कूले के साथ एक और है बर्नार्ड, ठीक है, चार्ल्स कूले एंड बर्नार्ड ने चेतन और अचेतन नियंत्रण की बात कही है। किम्बॉल यंग ने भी दो प्रकार बताए हैं सामाजिक नियंत्रण के, एक है सकारात्मक नियंत्रण और दूसरा नकारात्मक नियंत्रण। सकारात्मक नियंत्रण और नकारात्मक नियंत्रण इनका हो जाएगा किम्बॉल यंग का। कार्ल मैनहीम ने प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष नियंत्रण की बात की है। चार्ल्स कूले एंड बर्नार्ड ने चेतन नियंत्रण और अचेतन नियंत्रण की बात कही है। ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर बी राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्राणीशास्त्रीय कारक है जो सामाजिक परिवर्तन को प्रभावित करता है? प्राणीशास्त्रीय कारक जो सामाजिक परिवर्तन को प्रभावित करता है बताना है। ऑप्शन है शारीरिक संरचना, पारिवारिक, सांस्कृतिक, क्षेत्रीय। शारीरिक संरचना, पारिवारिक, सांस्कृतिक, क्षेत्रीय ऑप्शंस में है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? पारिवारिक होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, समाज एक व्यक्तिगत विचारों के मध्य एक संबंध है। समाज क्या है? व्यक्तिगत विचारों के बीच में एक संबंध है। अब किसका ये कथन है? ऑप्शंस देख लेते हैं। Max Weber, Parsons, C H Cooley, Robert Park. Max Weber, Parsons, C H Cooley, Robert Park options में है। समाज एक व्यक्तिगत विचारों के बीच में एक संबंध है। व्यक्तिगत विचारों के बीच में जो संबंध है वह ही समाज है, किसका कहना है? तो ये कहना सी एच कूले का है, वो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्राथमिक समूह की अवधारणा दी है कूले ने, इसके अलावा आत्मदर्पण का सिद्धांत भी कूले ने ही दिया हुआ है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने तनाव के दो प्रकार, प्राथमिक तनाव और द्वितीयक तनाव की बात कही है? तनाव के दो प्रकार हैं, प्राथमिक तनाव और द्वितीयक तनाव की किसने बात कही है? आइए ऑप्शंस देखते हैं। Lemert, Lapier, Ferris, Elliott and Merrill. Lemert, Lapier, Ferris, Elliott and Merrill options में हैं। प्राथमिक तनाव और द्वितीयक तनाव की बात किसने कही है? या तनाव के दो प्रकार होते हैं, प्राथमिक तनाव और द्वितीयक तनाव। तो यहाँ पर क्या होगा? इलियट एंड मेरिल होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इलियट एंड मेरिल ने जो पारिवारिक तनाव है उसको ही पारिवारिक विघटन का कारण माना था। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, पारिवारिक तनाव को इन्होंने पारिवारिक विघटन का कारण माना है इलियट एंड मेरिल ने। अब जो प्राथमिक तनाव है इसमें क्या होता है, पति पत्नी के बीच में जो वैचारिक मतभेद होते हैं उसमें प्राथमिक तनाव की बात करते हैं। यानी कि प्राथमिक तनाव में पति पत्नी हैं, इनके बीच में विचारों को लेकर जो मतभेद होते हैं उससे जो तन, तनाव जन्म लेता है उसको प्राथमिक तनाव बोला। और जो द्वितीयक तनाव है ये आर्थिक कारणों से परिवार में जो होने वाला तनाव होता है, ठीक है, परिवार में आर्थिक कारणों की वजह से जो तनाव जन्म लेता है उसको द्वितीयक तनाव कहा है इन्होंने। तो यहाँ पर option D Elliott and Merrill हो जाएगा और पारिवारिक तनाव को पारिवारिक विघटन का इन्होंने महत्वपूर्ण कारण बताया है। नेक्स्ट है, विवाह है जनजातियों में और एक तरफ जनजातियां हैं, परीक्षा विवाह है, परिवीक्षा है, हरण है, सेवा विवाह है।
तो यहाँ पर राइट क्या होगा? जो परीक्षा विवाह है वो भील जनजाति में है, ठीक है, भील जनजाति में पाया जाता है। और इसके अलावा जो परिवीक्षा विवाह है वो कुकी जनजाति में है। हरण विवाह है नागा जनजाति में, और जो सेवा विवाह है वो बिरहोर जनजाति में पाया जाता है, ठीक है। तो परीक्षा विवाह हो जाएगा भील जनजाति का, परिवीक्षा विवाह हो जाएगा कुकी जनजाति में, हरण विवाह हो जाएगा नागा जनजाति में, और सेवा विवाह हो जाएगा बिरहोर जनजाति में। तो ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। एंड ट्राइबल से रिलेटेड आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फील्ड वर्क किसका रहा है, एंड जैसे कि जनजातियों के लिए अलग थलग की नीति वेरियर एल्विन ने बनाई थी, ये पूछा जाता है। आत्मसातकरण की नीति का सुझाव या नीति की जो अवधारणा है वो किसकी है। इसके अलावा जो मैरिज हो गया, ये युवा ग्रह किस जनजाति में कौन सा युवा ग्रह पाया जाता है, ये भी पूछा जाता है। तो प्लेलिस्ट के फोल्डर में आपको एक फोल्डर मिलेगा जनजातीय ट्राइबल सोसाइटी, जनजातीय समाज के नाम से, उसमें जनजातीय समाज से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उसको एक वीडियो में बताया गया है, प्लस एक अलग वीडियो आपको मिलेगी उसमें MCQs कराए गए हैं जो इम्पोर्टेंट बनते हैं, ठीक है, तो उनको ज़रूर देख लीजिएगा, आपके एग्जाम्स के लिए इम्पोर्टेंट है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, जी सोबर्ग ने उद्विकास के आधार पर किन नगरों की बात की है? उद्विकास के आधार पर किन नगरों की बात सोबर्ग ने की है? आइए देखते हैं। पूर्व शिक्षित नगर, पूर्व औद्योगिक नगर, औद्योगिक नगर या फिर इनमें से सभी। पूर्व शिक्षित नगर, पूर्व औद्योगिक नगर, औद्योगिक नगर। तो किन उद्विकास के आधार पर किन नगरों की बात इन्होंने कही है? तो यहाँ पर ये सभी हो जाएंगे, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, किसने नगर के पतन की इन तीन अवस्थाओं की बात की है? नगर के पतन की इन तीन अवस्थाओं की बात किसने की है? मेगालोपोलिस, टायरनोपोलिस, नेक्रोपोलिस। ऑप्शंस में है Robert Park, Nils Anderson, Mumford, Sorokin. नगर की ये जो तीन अवस्थाएं हैं वो पतन की हैं, मेगालोपोलिस, मेगालोपोलिस, टायरेनोपोलिस, नेक्रोपोलिस। ऑप्शंस हैं Robert Park, Nils Anderson, Mumford, Sorokin. तो किसने बात की हुई है? ममफोर्ड ने की हुई है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ममफोर्ड ने नगरों के कार्यों, इसके अलावा जो ऐतिहासिक तथ्य हैं, इन सभी का सूक्ष्म अध्ययन करा है और फिर नगर विकास की छह अवस्थाएं बताई। नगर का कैसा विकास हुआ है उसकी छह अवस्थाएं इन्होंने बताई हैं। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, पूछा जा सकता है नगरों के कार्यों और ऐतिहासिक तथ्यों का सूक्ष्म अध्ययन करके इन्होंने नगर विकास की छह अवस्थाएं बताई।
ठीक है, पहली तीन कौन सी हैं? इयोपोलिस, पहली क्या है? इयोपोलिस, सेकंड नंबर पे है पोलिस, थर्ड नंबर पर है मेट्रोपोलिस। तो इयोपोलिस हो गया, पोलिस हो गया, मेट्रोपोलिस हो गया, ये तीन हैं। बाकी की फोर्थ नंबर पर मेगालोपोलिस है, फिफ्थ नंबर पर टायरनोपोलिस एंड लास्ट में नेक्रोपोलिस। टोटल ये हो गई छः। ठीक है, तो इन छहों को आपको याद करना है। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट है, लुई वर्थ प्रथम विश्लेषण करने वालों में से एक थे। किसका इन्होंने सबसे पहले विश्लेषण किया है लुई वर्थ ने? आइए देखते हैं। स्वचलन के प्रभावों का, उद्योगवाद के प्रभावों का, उत्तर उद्योगवाद के प्रभावों का या फिर नगरीकरण के प्रभावों का। स्वचलन के प्रभावों का, उद्योगवाद के प्रभावों का, उत्तर उद्योगवाद के प्रभावों का या फिर नगरीकरण के प्रभावों का। पहला विश्लेषण लुई वर्थ ने किया है, इनमें से किसका? तो नगरीकरण के प्रभावों का होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। इसके अलावा लुई वर्थ ने नगरीकरण की अवधारणा दी है, नगरीयता की अवधारणा दी है, घेटों की भी अवधारणा दी है इन्होंने, उपनगर की अवधारणा भी है इनकी, उपनगरीय क्षेत्र की भी अवधारणा दी है। ठीक है, तो एक बार फिर देख लेते हैं। नगरीकरण की अवधारणा, नगरीयता की अवधारणा, घेटों की अवधारणा, उपनगर की अवधारणा और उपनगरीय क्षेत्र है, ये सभी की जो अवधारणाएं हैं वो लुइस वर्थ ने दी हुई है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, ग्रामीण समाजशास्त्र यानी कि रूरल Sociology के जनक कौन है? ऑप्शंस है McKim Merritt, D N Majumdar, Robert Redfield, S C Dubey. McKim Merritt, D N Majumdar, Robert Redfield, S C Dubey. Rural society के नाम से आपको फोल्डर मिलेगा प्लेलिस्ट में, वहाँ पर कुछ वीडियोस हैं, इंपॉर्टेंट हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए गए हैं उनमें, MCQs भी कराए गए हैं, उन्हें देखिएगा। इसके अलावा अर्बन Sociology, अर्बन सोसाइटी नाम से भी एक फोल्डर बना हुआ है, उसे भी ज़रूर देख लीजिएगा। अर्बन सोसाइटी से भी रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं नेट के। तो यहाँ पर ग्रामीण समाजशास्त्र के जनक कौन है? रॉबर्ट रेडफील्ड हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। रॉबर्ट रेडफील्ड के जो और भी कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसे कि लिटिल कम्युनिटी यानी कि लघु समुदाय का अवधारणा दिया है। इसके अलावा इन्होंने लघु और दीर्घ परंपरा या लघु या फिर वृहद परंपरा की जो अवधारणा है वो भी रॉबर्ट रेडफील्ड ने दी हुई है। कृषक समाज की अवधारणा दी है, लोक संस्कृति की अवधारणा है रॉबर्ट रेडफील्ड की। ठीक है, तो इन्हें याद रख लीजिएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर रॉबर्ट रेडफील्ड है ग्रामीण समाजशास्त्र के जनक।
नेक्स्ट है, किसने कृषक समाज को वर्गीकृत किया है जमींदार में, अमीर किसान और गरीब किसान में? ऑप्शंस है Dhanagre, Daniel Thorner, Redfield, F G Bailey. Dhanagre, Daniel Thorner, Redfield, F G Bailey options में है। कृषक समाज को जो क्लासिफाई है, वर्गीकरण है, जमींदार, अमीर किसान, गरीब किसान में किसने किया है? तो यहाँ पर क्या होगा? धनाग्रे होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। पांच भागों में वर्गीकृत किया है। पहला जमींदार बताया, दूसरा अमीर किसान, तीसरा मझोले किसान, तीसरे नंबर पर कौन रखा, किसको रखा? मझोले किसान। फोर्थ नंबर पर, जो चौथे नंबर पर रखा है गरीब किसान, एंड लास्ट में भूमि, भूमिहीन मजदूर की बात की है। ठीक है, तो कृषक समाज को जो वर्गीकृत किया है धनाग्रे ने, जमींदार पहले नंबर पर जमींदार, दूसरे नंबर पर अमीर किसान, तीसरे नंबर पर मंझोले किसान, चौथे नंबर पर गरीब किसान, पांचवें नंबर पर भूमिहीन मजदूर को रखा है इन्होंने। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, किसने कृषक समाज को भूमि से जुड़ा हुआ माना है और इसके अधिकांश समाजों में निम्न स्थिति होती है? कृषक समाज भूमि से जुड़ा हुआ है और ज़्यादातर समाजों में जो कृषक हैं इनकी निम्न स्थिति होती है। ऑप्शंस है Redfield, Andre Beteille, Daniel Thorner, William Goode. Important है, Robert Redfield, Andre Beteille, Daniel Thorner, William Goode options में है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? आंद्रे बेते। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। और इन्होंने, आंद्रे बेते ने भारतीय समाज को, जो भारतीय समाज है वो कृषक समाज नहीं है। भारतीय समाज को इन्होंने क्या कहा कि भारतीय समाज कृषक समाज नहीं है, बल्कि भारतीय समाज मिक्स्ड सोसाइटी है, मिश्रित समाज है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा किसने कहा है? आंद्रे बेते ने कहा है। नेक्स्ट है, कृषक व अभिजात वर्गों के मध्य वही संबंध देखे जा सकते हैं जो शोषित वर्ग एवं शोषण करने वाले वर्ग के बीच में पाए जाते हैं। अब किसका कहना है? ऑप्शन है Kroeber, Andre Beteille, Theodore Shanin, Redfield. कृषक व अभिजात वर्गों के बीच में वही संबंध देखे जा सकते हैं जो शोषण, जो शोषित वर्ग है और शोषण करने वाले जो वर्ग हैं इनके बीच में जो पाए जाते हैं, वही संबंध कृषक और अभिजात वर्ग में देखने को मिलते हैं। किसका कहना है? Kroeber, Andre Beteille, Shanin, Redfield options में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा इसे।
तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? थियोडोर शानिन। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने शानिन ने मार्क्स और लेनिनवादी का जो परंपरा है उसका समर्थन किया हुआ है। नेक्स्ट है व्यष्टिक परिवार, ऑटोमिस्टिक फैमिली की जो अवधारणा है वो किसने दी है? Max Weber, Zimmermann, Levi Strauss, Murdoch options में है। Max Weber, Zimmermann, Levi Strauss, Murdoch options में है। आप लोगों को पहले कराया जा चुका है। जिमरमैन, ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। इनकी बुक का नाम क्या है? फैमिली एंड सिविलाइजेशन। जिमरमैन की बुक का नाम क्या है? फैमिली एंड सिविलाइजेशन है। और इन्होंने तीन परिवार के तीन प्रकार बताए हैं। परिवार के तीन प्रकार बताए। पहला न्यासिता परिवार। पहला क्या है? न्यासिता परिवार है, ट्रस्टीशिप फैमिली बोलते हैं इसको इंग्लिश में। और इंग्लिश का भी जो वर्ड यूज़ किया जाता है किसी कॉन्सेप्ट के लिए, किसी वर्ड के लिए, ठीक है, तो इंग्लिश वाला भी याद कर लिया करिए। हिंदी में अलग अलग वर्ड्स कई बार पूछ लिए जाते हैं जिनको शायद कन्फ्यूज़न हो जाए, कन्फ्यूज़ हो जाए, आप ना बता पाए या आपको ना पता हो, तो इंग्लिश चेक करके आप देख सकते हैं, आपको याद रहेगा, ठीक है। तो न्यासिता जो परिवार है, ट्रस्टीशिप फैमिली की बात की है। दूसरा जो परिवार बताया इन्होंने, अति लघु, अणुवादी और व्यक्तिवादी, ठीक है। अति लघु, अणुवादी, व्यक्तिवादी या फिर व्यष्टिक परिवार भी उसको बोलते हैं, ठीक है। अति लघु परिवार, अणुवादी परिवार, व्यक्तिवादी परिवार या फिर व्यष्टिक परिवार, इसको इंग्लिश में ऑटोमिस्टिक फैमिली बोलते हैं, एटॉमिस्टिक फैमिली बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा। थर्ड नंबर पर जो बात की है घरेलू परिवार। थर्ड नंबर पर क्या बोला है इन्होंने? घरेलू परिवार की बात की, डोमेस्टिक फैमिली। तो ये जिमरमैन ने तीन प्रकार बताए थे, फैमिली एंड सिविलाइजेशन इनकी बुक है। नेक्स्ट है, आमने सामने की अंतःक्रिया के विश्लेषण को अंतःक्रिया व्यवस्था के रूप में किसने परिभाषित किया है? आमने सामने की अंतरक्रिया के विश्लेषण को अंतःक्रिया व्यवस्था के रूप में इसमें, इनमें से किसने परिभाषित किया है? ऑप्शन है Goffman, C H Cooley, Blumer, G H Mead. Goffman, C H Cooley, Blumer, G H Mead options में है। तो यहाँ पर क्या होगा? गॉफमैन होगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। The presentation of self in everyday life, ये आपके एग्जाम में पूछी जाती है, गॉफमैन की बुक है। The presentation of self in everyday life, asylum इनकी है। बिहेवियर इन पब्लिक प्लेसेस इनकी बुक का नाम है गॉफमैन की। तो इन बुक्स को ध्यान रखना है आपको ध्यान में, गॉफमैन राइट है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा सही नहीं है?
हिंदू विवाह अधिनियम 1955, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 एंड लास्ट में है दहेज निषेध अधिनियम 1971। क्या सही नहीं है? हिंदू विवाह अधिनियम 1955, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम 1956, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005, दहेज निषेध अधिनियम 1971। तो क्या होगा? दहेज निषेध अधिनियम 1971 नहीं है, यहाँ पर क्या होगा? 1961, 1961 होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट है ट्राइब कास्ट एंड नेशंस। अब ये बुक किसकी है? Tribe caste and nation. Option है Herbert Risley, Hutton, F G Bailey, D N Majumdar. Herbert Risley, Hutton, F G Bailey, D N Majumdar options में है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? F G Bailey. Option C यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है ब्रिटिश काल के दौरान ग्रामीण बंगाल में ग्रामीण वर्ग संरचना का अध्ययन करते हुए यह निष्कर्ष निकाला कि भारतीय ग्रामीण समाज ना तो स्थिर था और ना ही समानतावादी था। ब्रिटिश काल के दौरान जो ग्रामीण बंग, ग्रामीण बंगाल है उसमें जो ग्रामीण वर्ग संरचना है उसका अध्ययन करके ये बोला, ये निष्कर्ष निकाला कि भारतीय ग्रामीण समाज ना तो स्थिर था और ना ही समानतावादी था। ऑप्शन है A R Desai, Ramakrishna Mukherjee, Radha Kamal Mukherjee, Utsa Patnaik. A R Desai, Ramakrishna Mukherjee, Radha Kamal Mukherjee, Utsa Patnaik options में है। तो क्या होगा? रामकृष्ण मुखर्जी होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है एक फ्रांसीसी दार्शनिक ने मानव भाषा को क्रिया पद्धति बनाकर सामाजिक चिंतन पर अत्यधिक प्रभाव डाला है। कौन है इनमें से? डिल्थे, देरिदा, लेविस्ट्रॉस, कॉलमैनहिम। डिल्थे, देरिदा, लेविस्ट्रॉस, कॉलमैनहिम ऑप्शंस में हैं। फ्रांसीसी दार्शनिक हैं, मानव भाषा को क्रिया पद्धति बनाकर सामाजिक चिंतन पर अत्यधिक प्रभाव डाला है। ये क्वेश्चन है आपके नेट के एग्जाम में पूछा गया है। तो देरिदा हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। देरिदा की बुक है speech and phenomena, speech and phenomena and एक सेकंड एक और बुक है ऑफ ग्रामेटोलॉजी करके, ठीक है, ऑफ ग्रामेटोलॉजी करके एक बुक है, ये भी देरिदा की है। On the name, on the name करके भी बुक है, ठीक है। देरिदा की ये तीन बुक हो जाएंगी, speech and phenomena, of grammatology and last में ऑन the name, ठीक है। तो ये देरिदा की हो जाएंगी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है।
नेक्स्ट है, आधुनिक समाजों में अत्यधिक व्यक्तिवादीकरण के कारण होने वाली जो आत्महत्या है उसको क्या कहा जाएगा? आधुनिक समाज में अत्यधिक व्यक्तिवादीकरण के वजह से जो आत्महत्या होती है उसको क्या कहेंगे? ऑप्शंस हैं प्रतिमानहीनतावादी आत्महत्या, भाग्यवादी आत्महत्या, अहमवादी आत्महत्या या फिर इनमें से कोई नहीं। आत्महत्या के चार प्रकार बताए थे दुर्खीम ने। परार्थवादी आत्महत्या बताया था, प्रतिमानहीनतावादी आत्महत्या बताया था, अहमवादी आत्महत्या बताया था, लास्ट में भाग्यवादी आत्महत्या बताया था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? आधुनिक समाजों में जो व्यक्तिवादीकरण के वजह से आत्महत्या होती है उसको अहमवादी आत्महत्या कहेंगे। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। सुसाइड दुर्खीम की बुक है। एंड इसके अलावा धर्म का समाजशास्त्र जो सिद्धांत है वो दुर्खीम ने दिया हुआ है। सामाजिक तथ्य है, टोटेम को धर्म का प्रारंभिक स्वरूप बताया है दुर्खीम ने। Division of labour in society Durkheim की बुक का नाम है। The rules of sociological method है दुर्खीम की book. The elementary forms of religious life ये भी दुर्खीम की बुक है। एजुकेशन एंड Sociology, ठीक है, एजुकेशन एंड Sociology भी दुर्खीम की बुक है। तो यहाँ पर अहमवादी आत्महत्या राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है the development of under development. अब ये बुक किसकी है? The development of under development. Options हैं D Hunt, Gunnar Myrdal, Wallerstein, A G Frank. D Hunt, Gunnar Myrdal, Wallerstein, A G Frank options में हैं। The development of under development ये हो जाएगी ए जी फ्रैंक की। ऑप्शन डी यहाँ पर क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा सही नहीं है? आत्मविकास महात्मा गांधी जी, विश्व व्यवस्था सिद्धांत, वर्ल्ड सिस्टम जो थियरी है वॉलस्टीन, उदारवादी दुर्खीम, आधुनिकीकरण गिडेंस। तो क्या सही नहीं है? आत्मविकास की बात महात्मा गांधी, विश्व व्यवस्था सिद्धांत वॉलस्टीन, उदारवादी दुर्खीम, आधुनिकीकरण गिडेंस। तो यहाँ पर उदारवादी होगा, दुर्खीम नहीं है, बेंथम होगा यहाँ पर, ठीक है, उदारवादी में बेंथम होगा। बाकी की सही है। आत्मविकास महात्मा गांधी जी हो जाएगा, जो वर्ल्ड सिस्टम थियरी है वॉलस्टीन की है, मॉडर्नाइजेशन की बात गिडेंस ने की हुई है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा, उदारवादी बेंथम हो जाएगा, दुर्खीम नहीं है वहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट है women and kinship comparative perspective on gender in South and South East Asia. अब ये बुक किसकी है? Rita Manchanda, Leela Dubey, S C Dubey, Neera Desai options में है। Rita Manchanda, Leela Dubey, S C Dubey, Neera Desai. Women and kinship comparative perspective on gender in South and South East Asia, important book है।
तो ये किसकी है? लीला दुबे की है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है speaking peace women's voice from Kashmir. Speaking peace women's voice from Kashmir, अब ये बुक किसकी है? ऑप्शंस हैं D N Majumdar, Urvashi Butalia, Veena Agarwal, Karan Kapadia. D N Majumdar, Urvashi Butalia, Veena Agarwal, Karan Kapadia options में हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? उर्वशी बुटालिया हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.